नमस्कार दोस्तों, मैं Lalita Agarwal PSSM blessings audio team Kolkata से बोल रही हूँ। पिछले ऑडियो में हमने जाना कि TORKOM जी की फैक्ट्री में एक नया मैकेनिक आता है, जिसके साथ वह काम के बारे में बातचीत करते हैं। ऑडियो नंबर 80 में हम इसी घटना को आगे बढ़ाते हैं। वह बताते हैं, एक कॉर्नर में बैठकर हमने टेक्निकल चीज़ों के बारे में बात करनी शुरू कर दी। अचानक उसका चेहरा बदल गया और मुझे देखकर उसने कहा, तुम्हें पता है तुम क्रिश्चियन हो और मैं भी क्रिश्चियन हूँ। हमें बहुत ध्यान रखना होगा कि ये मुस्लिम हमारा शोषण न करें, हमारा उपयोग कर हमें मैनिपुलेट न करें। मैंने कहा, प्लीज़ इन सब चीज़ों को फैक्ट्री में मत लाओ, क्योंकि मुझे पता है कि उनके साथ अच्छे तरीके से बात कैसे की जाती है। वे मेरा आदर करते हैं। हमने कभी भी यहाँ क्रिश्चियन और मुस्लिम संप्रदाय का सृजन नहीं किया है। अगर तुम मेरी सलाह मानो तो आगे से कभी भी इन चीज़ों के बारे में मत बोलना। उसने कहा, अच्छा, राजनैतिक रूप से हम जानते हैं कि वे क्या कर रहे हैं। वे लोग ज्यूज से भी बुरे हैं और ज्यूज उनसे भी बुरे हैं। ज्यूज और मुस्लिम क्रिश्चियन पैलेस्टाइन लोगों को ख़त्म करने की तैयारी कर रहे हैं। मैंने कहा, क्या तुम कोई राजनीतिक व्यक्ति हो जो यहाँ यह सब कहने आए हो? मुझे लगता है तुम्हारे अपने बेनिफिट के लिए, तुम्हारे अपने भविष्य के लिए और जो महत्वपूर्ण काम हम यहाँ कर रहे हैं उसके लिए तुम्हें इन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करनी चाहिए। उसने कहा, अगर तुम्हारे इसी तरह के विचार हैं तो मैं तुमसे सहमत नहीं हूँ, क्योंकि मुस्लिम्स हमारे काम को बर्बाद कर रहे हैं और हमें मालूम है कि कभी-कभी वे लोग ज्यूज़ के साथ भी सहयोग कर रहे हैं। मैं देख पा रहा हूँ कि तुम्हारी कोई राजनीतिक ट्रेनिंग नहीं है और तुम पैलेस्टाइन के भविष्य के लिए खतरा साबित हो सकते हो। मैंने कहा, अब बात को बढ़ाओ मत, मैं यह सब चीज़ें डिस्कस नहीं करना चाहता। मैं यहाँ सिर्फ मैकेनिक्स पर काम करना चाहता हूँ। अगर तुम्हारे अपने राजनीतिक विचार हैं तो उन्हें तुम फैक्ट्री में मत लेकर आओ, क्योंकि अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं तुम्हारे साथ कठोर हो सकता हूँ। बातचीत बहुत गर्म हो गई। उसने मुझे धमकी दी यह कहते हुए कि उसके पास इतना पावर है, अंडरग्राउंड पावर, कि वह मुझे उठाकर फेंक सकता है और मेरा काम अपने हाथ में ले सकता है और वह जो चाहे वह कर सकता है। उसने कहा, हमें यह, यह भी ध्यान रखना होगा कि ट्रेन स्टेशन और यहाँ काम करने वाले लोगों को इस तरह काम करना होगा कि वे पैलेस्टाइन को शत्रुओं के हाथ में जाने से बचाएं।
मैं यह कहते हुए निकल गया कि मैं इन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करना चाहता। धीरे धीरे मैंने देखा कि उसे मुस्लिम्स के साथ प्रॉब्लम्स है, उसे ज्यूज़ के साथ भी प्रॉब्लम्स हैं। वह उनके विरुद्ध भी बोल रहा है। उसे आर्मेनियंस, ब्रिटिश और अमेरिकन्स के साथ भी प्रॉब्लम्स है। उसने करीब साठ लोगों को एजिटेट कर दिया। वे मेरे पास आते और कहते, आप इसे यहाँ क्यों लेकर आए? हम उसे पसंद नहीं करते। वह इस फैक्ट्री में विरोध और दुर्भावनाओं के बीज बो रहा है और अगर यह जारी रहा तो सभी को बहुत बड़ी समस्या होगी। मैंने कहा, आप सभी प्रेम और सहयोग के साथ अपने कर्तव्यों और दायित्वों का पालन करिए। मैं उसे बहुत बुद्धिमानी पूर्वक और संवेदनशीलता के साथ हैंडल कर लूँगा। आप इसके बारे में चिंता न करें। लेकिन यह सब मेरे लिए चिंता का विषय था, क्योंकि मैंने यह सब देखा था, अनुभव किया था कि वह कुछ लोगों के साथ बात कर रहा है। कुछ राजनीतिक दल के लोग आ रहे थे जो उससे एडवाइस ले रहे थे और दे भी रहे थे। मैंने सोचा इन सबसे हमें एक बड़ी समस्या आने वाली है। इसलिए एक दिन मैं घर गया और मैं बहुत हताश था। मुझे चिंता हो रही थी। मैं दुखी था और कंफ्यूज्ड भी। मैंने कहा, अगर मैं अथॉरिटीज़ के पास जाता हूँ और इन सब चीज़ों के बारे में बात करता हूँ तो हो सकता है मैं ज़्यादा समस्या उत्पन्न कर दूँ, बजाय जितनी मैं सोच रहा हूँ। इसलिए जब मैं घर गया, मैं कुछ खा नहीं पाया। मैं अपने बेडरूम में अकेला था। करीब रात के नौ बजे थे जब मैंने दीवार पर एक छाया को घूमते हुए देखा। मैं आश्चर्य में पड़ गया। मैंने देखने की कोशिश की कि कहीं खिड़की से लाइट तो नहीं आ रही, जिससे दीवार पर कोई छाया बन रही है, लेकिन बाहर घुप अंधेरा था। मैं कुछ मिनट के लिए छाया की तरफ़ देखा और उसके बाद मैंने देखा कि उस छाया ने एक व्यक्ति के बालों का और फिर दाढ़ी की आकृति ले ली है। मैंने सिर्फ़ बाल देखे, लंबे बाल जो सिर से कंधों तक लटक रहे थे और काली घनी दाढ़ी। उसके बाद उसकी मूछें निकल आई। यह ठीक एक फोटोग्राफ के नेगेटिव की तरह था। धीरे धीरे उससे एक इमेज निकल कर आ रही थी।
मुझे बहुत अपलिफ्टेड फील हुआ, लेकिन मैंने अपना होश और ध्यान नहीं खोया। उसके बाद उसमें नाक की आकृति भी आ गई। उसके बाद धीरे धीरे में उसमें आईब्रोज भी आ गई। उसके बाद दो बड़ी आँखें भी दिखाई पड़ने लगी। मेरा पूरा शरीर जैसे जम गया, विद्युती हो गया। उसके बाद मैंने उसकी आँखों में देखा, वह भी मुझे देखता रहा, कम से कम चालीस सेकंड तक, और फिर धीरे धीरे गायब हो गया। मैं एकदम स्थिर हो गया था। मेरी साँसें बहुत धीमी गति से चल रही थीं। मुझे महसूस हुआ मैं पूरा पसीने से नहा चुका हूँ और बहुत गर्मी महसूस कर रहा था। उसके बाद मैं अपने होश में आया। मैंने सोचा, इसका क्या मतलब है? फिर मेरे मन में ख्याल आया, यह एक साइन है कि कोई मुझे देख रहा है और मैं जान गया था कि कुछ नहीं होगा और कल सुबह तक सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसके बाद मैं गहरी नींद में चला गया। सुबह जब मैं उठा तो साढ़े सात बज चुके थे। जब मैंने फैक्ट्री में जल्दी जल्दी तैयार होकर अपनी साइकिल पर तैयार होकर प्रवेश किया तो एक व्यक्ति दौड़ते हुए आया और बोला, तुम्हें पता है कल रात क्या हुआ? मैंने कहा, नहीं। उसने कहा, वह नया मैकेनिक गायब हो गया है। कल रात कोई आया था और उसे किडनैप कर लिया। हमें नहीं पता क्या हुआ, लेकिन वह घर पर नहीं है। उसका घर खाली है और वह कहीं चला गया है। मैंने कहा, हे भगवान! उसने जिन लोगों को भी भड़काने की कोशिश की थी, उससे हमें गुस्सा भी आया था, परेशानी भी हुई थी, लेकिन एक महीने बाद सब कुछ सामान्य हो गया था। और हमें कभी पता ही नहीं चला कि वह कहाँ है, वह किसके साथ गया, कहाँ गया, या फिर वह गायब क्यों हो गया। यह मेरी ज़िंदगी की एक बहुत बड़ी घटना है, जब मैं बहुत स्ट्रांगली फील करता हूँ कि ऐसी आँखें हैं जो मेरा हर एक कदम और मेरी मेहनत पर नज़र रखती है। यह घटना यहीं ख़त्म होती है। हम एक नई घटना की शुरुआत करते हैं, जिसका नाम है वर्कशॉप नॉइज़, यानी फैक्ट्री का शोर। रेलवे स्टेशन में मैंने नोटिस किया कि वहाँ की आवाज़ हमारे कानों के लिए बहुत घातक है, विशेषकर जब हर व्यक्ति फैक्ट्री में काम कर रहा है। वे इंजन के धुएँ को इतनी हाई पिच और इतने स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम पर निकालते थे कि मुझे लगता था बहुत बार मेरे कान बहुत सारी आवाज़ों और शरीर के प्रति संवेदनहीन हो गए हैं। दूसरी और एक चीज़ जो मैंने नोटिस की, वह यह कि तेज़ आवाज़ से मैं बहुत कुछ भूलता जा रहा हूँ। आज के लिए इतना ही। अगले ऑडियो में हम इसी घटना को आगे बढ़ाते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। आप सभी का बहुत बहुत आभार। आपका दिन शुभ हो।